ग्लोबल पारेमीटर्स पर बहतरीन इंजिनियर बनाने के सपने को पूरा करने के लिए देहरदून की ग्राफिक एरा यूनिवरस्टी और टाटा टेक्नॉलिजीज के बीच M.O.U. साइन हुआ है इस M.O.U की साइन होने के बाद प्रेजिडेंट टाटा टेक्नॉलिजीज आनन बदे ने अपनी कंपनी और ग्राफिक एरा यूनिवरस्टी में हायर एंड सिमूलेशन सेंटर स्थापित करने की बात कही M.O.U. is basically regarding the five competency centers that we are going to help with graphic era with The first one is technology center which basically is focusing on all the technological elements in the industry that the industry is going towards there is a M.E.S. I.O.T. center which is the second center the third is the mechatronics center or the lab car center and the fourth is advanced manufacturing center where we would have a lot of machinery to capture the trends that are happening in the industry and bring the latest infrastructure for graphic era students to really experiment अब तक B.T.E.C. करने के बाद छातर को placement के लिए train होने के बाद करीब दो साल लग जाते थे लेकिन Tata Technologies के सहयोग से बने Excellent Centers में Tata के विशेशक्यों से ट्रेनिंग लेकर युवा उद्योगों में पहुँचने के बाद पहली ही दिन से कुशल प्रोफेशनल्स की तरह काम कर सकेंगे इससे एक तरफ जहां युवाओं को रोजगार के बहतर अफसर मिलेंगे वही दूसरी तरफ उद्योग जगत को ऐसे प्रोफेशनल्स मिनेंगे जुन्हें Preliminary Training की जरूवत नहीं होगी जो इस्ट्यूट से बच्चे सीखके जाते हैं जो इंडरस्ट्री में यूज हो रहा है उससे टूटली डिफरेंट होता है तो उनको 12 मेने 18 मेने तक उन्हें अलग से ट्रेनिंग देनी पड़ती है तो अगर इस्ट्यूट में ही टाटा बच्चों को ट्रेनिंग दे देगा वो तो आगे जाके बच्चे सीधे जहां जाके परफॉर्म कर सकते हैं पहले दिन से ही एक इस्ट्यूट के जिवन में अलग-अलग पड़ाओ आते हैं और ये भी एक पड़ाओ है मैं बुलूँगा जो हमें नहीं हो चाहिएं की तरफ ले जाएगा